हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में Prakhar Hindi karyapustika class 8 की जो आपकी बुक है, इसके Karyapatrak नंबर 1 से लेकर के तो Karyapatrak नंबर 5 तक आपको कंप्लीट सॉल्यूशन इस वीडियो में बताया जाएगा। तो बच्चों जैसे कि आप देख सकते हो, ये है आपकी Prakhar Hindi karyapustika। लिखे पढ़े बोले और गर्व करे ऐसे करके लिखा है। सत्र 2024-25 न्यू सेशन की बच्चों आपकी पुस्तक है class 8 के लिए, और राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उदयपुर नीचे लिखा है। तो चलिए बच्चों Karyapatrak नंबर 1 को हम सॉल्व करते हैं। Karyapatrak नंबर 1 में हमें दक्षता दी है पठित सामग्री का विश्लेषण कर पाना। अब पहले नंबर का अगर हम प्रश्न देखेंगे तो पहले नंबर के प्रश्न में हमें दिया है, दिए गए वाक्यों को स्थिति के अनुसार मिलान कीजिए। जैसे कि बच्चों का वाला हम देखते हैं, आशा आज बीमार है। अब देखिए अगर बीमार है तो उसे क्या करना चाहिए, उसे डॉक्टर के पास जाना चाहिए। यानी कि बच्चों किससे मैच करेंगे, उसे डॉक्टर के पास जाना चाहिए इससे। नेक्स्ट है, रोहित रात को देर से सोया था तो कल विद्यालय नहीं जा पाएगा, क्योंकि बच्चों देर से सोया तो सुबह उठ नहीं पाएगा टाइम से और विद्यालय क्या नहीं जा पाएगा, तो इससे मैच कर देंगे। सविता ने अपना भोजन बांट दिया, क्यों बांट दिया, क्योंकि वह क्या है, दयालु है। इसके बाद में है, स्वाति को विज्ञान विषय पसंद है, उसे बड़े होकर के क्या बनना है, वैज्ञानिक बनना है। नेक्स्ट है, जानवरों की आवाज़ें सुनकर गरिमा जो है बहुत डरी हुई है। ये बच्चों हमारा कंप्लीट होता है पहला क्वेश्चन। चलिए इसके बाद में दूसरे प्रश्न को समझते हैं। तो बच्चों प्रश्न क्रमांक 2 जो हमें दिया है, इसमें हमें कहा गया है जो प्रश्न हमें दिए गए हैं वाक्यों को पढ़ करके अर्थपूर्ण शब्द पर सही गोला या सही टिक हमें लगाना है, है ना। जैसे कि का वाला प्रश्न हम देखेंगे, ये घंटियाँ कितनी सुंदर हैं। अब बच्चों चार ऑप्शंस हमें दिए गए हैं, मंदिरों में, मस्जिदों में, गुरुद्वारे में, ताजमहल में। अब बच्चों सिंपल सी बात है, घंटियाँ कहाँ पर पाई जाती है, गुरुद्वारे, मस्जिद और ताजमहल में घंटियाँ नहीं हैं। घंटियाँ जो होती हैं मंदिरों में होती हैं, इसलिए जो आपका सही उत्तर रहेगा वह आपका है क्या, मंदिरों में। तो उत्तर में बच्चों आपका क्या आ जाएगा, मंदिरों में। नेक्स्ट हम देखते हैं, देखते नहीं मैं ही पत्थर को तराश रहा हूँ। ऑप्शन में मूर्तिकार, चित्रकार, गीतकार और काश्तकार आ जाएगा। अब बच्चों जो खा वाला हमारा प्रश्न है, पत्थर को तराश रहा हूँ, पत्थर को कौन तराशेगा बच्चों, चित्रकार तो चित्रकारी करता है, गीतकार गाने का काम करता है, काश्तकार भी अलग काम करता है। तो यहाँ पर मूर्तिकार क्या रहेगा हमारा, मूर्तिकार सही आंसर रहेगा, क्योंकि मूर्तिकार जो होता है पत्थरों को तराशता है। इसके बाद में पैदल चलने वाले को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ऑप्शंस में बच्चों हमें चार ऑप्शन दिए हैं, वैज्ञानिक, शिक्षक, यात्री और डॉक्टर। अब जैसे कि हमें पता है पैदल कौन चलता है, तो पैदल बच्चों यात्री चलते हैं। ऑप्शन आपका जो यात्री है क्या रहेगा, सही उत्तर आपका रहेगा। नेक्स्ट हम देखते हैं बच्चों, यहाँ पर हमें खा वाला जो प्रश्न दिया है, व्यक्ति जो सदैव असफल होते हैं। ऑप्शंस में हमें चार ऑप्शन दिए हैं, मेहनती व्यक्ति, आलसी व्यक्ति, चुस्त या फिर विद्वान। तो देखिए बच्चों मेहनती जो व्यक्ति होता है सदैव असफल नहीं होता, कभी असफलता मिलती है तो कभी सफलता भी मिल जाती है। आलसी जो व्यक्ति होते हैं कुछ नहीं करना चाहते, वह क्या होते हैं, वह असफल होते हैं। यानी कि बच्चों आलसी व्यक्ति पर आपको सही टिक कर लेना है। उससे फल नहीं खाया गया। अब बच्चों कोई भी व्यक्ति है उससे फल नहीं खाया गया तो उसकी क्या क्या वजह हो सकती है, फल कड़वा था, मीठा था, लाल था या पका हुआ था। तो देखिए बच्चों मीठा होता तो खिल जाता, लाल होता तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, पका हुआ होता तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अगर फल कड़वा है तो कोई कैसे खाएगा। इसलिए सही उत्तर क्या रहेगा, उससे फल नहीं खाया गया क्योंकि फल जो था वह क्या था, कड़वा था।
चलिए बच्चों, इसके बाद में Karyapatrak नंबर 2 को हम सॉल्व कर लेते हैं। दक्षता दी है एक जैसे चित्रों में असमानता ढूंढ करके लिख पाना। नीचे दिए गए दोनों चित्रों को देख करके चित्रकार से बनाते समय कुछ अंतर रह गए हैं और उनमें 10 अंतर ढूंढ करके गोला हमें बनाना है। देखिए बच्चों, इस प्रश्न में ज़्यादा कुछ करना नहीं है, हमें ओनली ऑन गोल घेरा बनाना है अंतरों पर। अंतर मैं आपको बता दूंगा, जैसे कि बच्चों यह हमें पहला चित्र दिया गया है, इसके जस्ट नीचे हम चलेंगे तो बच्चों एक और चित्र हमें दिया गया है। अब ये दोनों जो चित्र है आपको देखने में बच्चों सेम लगेंगे, लेकिन कुछ इनमें भिन्नताएँ हैं। वह भिन्नता मैं आपको बताऊंगा, उसके अकॉर्डिंग आप इनमें अंतर कर पाओगे। तो बच्चों जो दोनों चित्रों को आप ध्यान से देखिएगा। पहले सबसे पहले हम बच्चों डा-, नज़र डालते हैं, ये जो हमें सूर्य दिया है इसे आप देखिएगा। इस सूर्य में बच्चों आसपास इस प्रकार से ब्लैक जो है लाइन बनी है और नीचे वाला अगर हम सूर्य देखेंगे तो इसमें आसपास हमें ब्लैक लाइन नहीं देखने को मिलेंगे। तो एक अंतर तो बच्चों हमारा सबसे पहले ये वाला हो जाता है। अब दूसरा अंतर हम निकालते हैं बच्चों, जैसे कि आप ये जो पर्दा है इसे देखोगे, इसमें गोल गोल जो है हमें सफ़ेद टाइप के धब्बे दिखाई देंगे, लेकिन नीचे वाला जो पर्दा है ये क्या है, प्लेन है, इसमें किसी भी प्रकार के धब्बे नहीं हैं। दूसरा अंतर हमारा ये हुआ। इसके बाद में बच्चों और नज़र हम डालते हैं तो यहाँ पर जो हमें फ्रूट्स रखे हुए दिखाई दे रहा है, यहाँ पर देखिए दोनों ग्रीन कलर के हैं, लेकिन अगर हम नीचे चलेंगे तो बच्चों यहाँ पर एक जो फ्रूट है ये कौन से येलो कलर का है। तो एक अंतर हमारा ये हुआ। इसके बाद में देखिए बच्चों और अंतर हम यहाँ पर निकालते हैं तो यहाँ पर बच्चों जो आइसक्रीम है देखिए ये आइसक्रीम का कलर अलग है, इस आइसक्रीम का जो कलर है वह अलग है। यहाँ पर ये वाला जो पर्दा है अलग है और यहाँ पर ये वाला जो पर्दा है बच्चों अलग है, ठीक है। तो ये अंतर हमने निकाले। इसके बाद में और भी अंतर हम देख लेंगे। तो और अंतर बच्चों इसमें क्या हो सकते हैं, देखिए यहाँ पर जो कॉलर है बच्चों, कॉलर पर आप ध्यान दीजिएगा, ये वाली शर्ट की कॉलर, अ, तो है और इस वाले शर्ट में कॉलर नहीं है, ये ओनली ऑन क्या है, गोल टाइप से है। तो एक अंतर बच्चों हमारा क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों इतने अंतर काफ़ी हैं, ये बस कर दीजिएगा, आपका ये कंप्लीट हो जाता है। चलिए इसके बाद में हम आपका जो अगला Karyapatrak नंबर 3 है इसे सॉल्व कर लेते हैं। Karyapatrak नंबर 2 में लिखना तो बच्चों हमें कुछ था ही नहीं, ओनली अंतर देखने थे जो हम देख चुके हैं। Karyapatrak नंबर 3 आ जाता है व्यवहारिक व्याकरण, सर्वनाम शब्दों की पहचान व प्रयोग कर पाना। अब पहले नंबर का अगर हम प्रश्न देखेंगे तो प्रश्न में हमें दिया है, नीचे दी गई पंक्तियों को पढ़िए तथा उनमें से सर्वनाम शब्द छांट करके बॉक्स में लिखिए। अवनी ने अपनी दिव्यांगता को स्वयं पर हानि हावी नहीं होने दिया। उसने अपनी खिलौना बंदूक को उठाया व उससे निशाना साधने लगी। आज वह एक सफल निशानेबाज है। सभी लोग उसे कार्यक्रमों में आमंत्रित करते हैं। कल अवनी हमारे घर भी आई थी। नीचे कुछ सर्वनाम शब्द दिए गए हैं, उन्हें शामिल करते हुए वाक्य बनाइए। अब बच्चों कुछ सर्वनाम शब्द हमें दिए थे, उन्हें शामिल करके हमने वाक्य बनाया है, आप देख सकते हो।
उसकी सहेली का नाम सीमा है, वह सामने वाले मकान में रहती है। मेरा घर भी उसके पास है। यहाँ एक बगीचा है, उसके घर पर कोई आया है, उसने जहाँ से पेन खरीदा वहीं से एक किताब भी खरीदी। तुम्हारा नाम क्या है? चलिए बच्चों, यह हमारा होता है कंप्लीट। इसके बाद में हम देखते हैं रिक्त स्थानों में उचित सर्वनाम का प्रयोग कीजिए। तो उचित सर्वनाम का प्रयोग हम यहाँ पर कर लेते हैं। मीना दौड़ने की प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए दिल्ली गई। उसे प्रतियोगिता में उसका प्रदर्शन शानदार रहा। उसे एक स्वर्ण और दो कांस्य पदक मिले। वहाँ अन्य राज्यों से भी लड़कियाँ आई थी। उनमें से कुछ लड़कियों ने मीना की अच्छी दोस्ती हुई। महाराष्ट्र में आई सीनू और कर्नाटक से आई कावेरी मीना के साथ थी। वे दोनों अलग अलग भाषाएँ बोलती थी। वे दोनों हिंदी जानती थी, पर उनकी हिंदी कुछ अलग थी, जिसे समझने में मीना को थोड़ा सा समय लगा। मीना ने उनकी भाषा के कुछ शब्द भी सीख लिए। एक दूसरे को चिट्ठी लिखने का वायदा करके सब अपने घर वापस लौटे। अब आ जाता है बच्चों कार्यपत्रक नंबर चार। तो दक्षता है व्यवहारिक व्याकरण, क्रिया शब्दों को पहचान कर और लिख पाना। चित्र को देखकर सही क्रिया शब्दों वाले वाक्य पर सही का निशान लगाना है। जैसे कि बच्चों एक चित्र हमें दिखाई दे रहा है, इसमें एक बच्चा पढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, तो क्या लिखेंगे? रोहन पढ़ रहा है, इस पर हम टिक करेंगे, क्योंकि बच्चों खेलता हुआ तो नहीं दिखाई दे रहा। अगर खेलता हुआ दिखाई देता तो फिर खेलने वाले पर टिक करते। अभी आपको किस पर टिक करना है? रोहन पढ़ रहा है, इस पर। नेक्स्ट है, देखिए बच्चों एक बादल है, उसमें से वर्षा होती हुई दिखाई दे रहा है, तो बच्चा बारिश में नहा रहा है या बच्चा धूप का आनंद ले रहा है। अब बच्चों बारिश हो रही तो बच्चा क्या कर सकते कि कर सकता है, बारिश में नहा सकता है, इसलिए इस पर टिक कर देंगे। सर्दी से बच्चा काँप रहा है, सर्दी से बच्चा ताप रहा है, तो देखिए बच्चों बच्चा जो है सर्दी की वजह से यहाँ पर कांपता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इस पर टिक करेंगे। आकाश सितार बजा रहा है, इस पर टिक करेंगे। दिए गए चित्र को ध्यान से देखते हुए क्रिया से संबंधित एक एक वाक्य बनाइए। बगीचे में मोर नाच रहा है, फिर का वाला हमारा है बगीचे में तितली उड़ रही है, ख वाला हमारा है बगीचे में चिड़िया बैठी है, गा वाला है बगीचे में फूल खिल रहे हैं, और खा वाला है लड़की रस्सी कूद रही है। बच्चों यहाँ पर और प्रश्न आ जाते हैं। दिए गए शब्दों का क्रिया से मिलान हमें करना है। जैसे कि बच्चों दुख का आ जाएगा दुखाना, लोभ का हमारा आ जाएगा लुभाना, इसके बाद बच्चों झूठ का आएगा झुटलाना, खेल का हमारा आ जाएगा खिलाना, नेक्स्ट थर का थर थर का आ जाएगा थरथराना। फिर बच्चों जीत, जीत का जीतना आएगा, पानी, पानी का आएगा पीना, चल, चल का आएगा बच्चों चलना, नेक्स्ट है झूला, झूला का आएगा झूलना, इसके बाद है पढ़, इसका आएगा पढ़ना। बच्चों इसके बाद में देख लेते हैं अगला क्वेश्चन कार्यपत्रक नंबर पाँच आ जाता है। दिए गए वाक्यों की क्रियाओं के सामने विशेषण लिख करके वाक्य को दोबारा लिखना है। जैसे कि बच्चा दूध पीता है, इसका आ जाएगा बच्चा धीरे धीरे दूध पीता है। गाय घास चरती है, इसका आ जाएगा गाय हरी घास चरती है। बच्चा सोता है, इसका आ जाएगा बच्चा सीधा सोता है। वह गाता है, इसका आ जाएगा वह मधुर गाता है। इसके बाद में ना वाला है बच्चों, नदी बहती है, इसका आ जाएगा नदी तेज बहती है। बढ़ती है लिखा गया है बच्चों हमसे गलती से, बढ़ती की जगह पर आपको क्या लिख लेना है, नदी तेज बहती है। ये बहती यहाँ से देख करके यहाँ बढ़ती की जगह लिख लीजिएगा, ठीक है।
दिए गए क्रिया शब्दों से वाक्य बनाइए। गाना, कोयल सुरीला गाती है। अब उठना, सुमन जल्दी उठती है। हंसना का बनेगा राजू जोर से हंसता है। लिखना का बनेगा बच्चों कणिका धीरे धीरे लिखती है। और इसके बाद में जो देखना दिया है इसका देख, इसका बनाएंगे आदित्य टीवी देख रहा है। अच्छा, तीसरे नंबर का प्रश्न आ जाता है, इससे समझते हैं क्रिया और क्रिया विशेषण छाटिए। अब वाक्य में जो है हमें क्रिया और क्रिया विशेषण छाटना है, किस प्रकार से छाटेंगे? जैसे कि बादल जोर जोर से गरज रहा है। अब जो जोर से दिया है गरज रहा है, ठीक है, ये हमारी क्रिया विशेषण हुई, ये हमारी क्रिया हुई। अब चोर चुपके से भाग गया, चुपके से क्या है, क्रिया विशेषण है, और भाग गया ये क्या है, क्रिया है। वह खिलखिलाकर हंस दिया, तो खिलखिलाकर क्या है बच्चों, क्रिया विशेषण है, और हंस दिया क्या है, क्रिया है। अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं होता, जैसे लड़का सोता है। सकर्मक क्रिया में कर्म होता है, जैसे कि लड़का पुस्तक पढ़ता है। बताएं इन वाक्यों में कौन सी क्रिया है और कौन सी सकर्मक क्रिया है। तो बच्चों का वाली जो हमारी होगी ऋचा चित्र बना चित्र बना रही है, ये हमारी सकर्मक क्रिया है। मधु पानी भरता है, ये भी हमारी सकर्मक है। नवीन दौड़ता है, ये हमारी अकर्मक है। मैं गाना गाता हूँ, ये अकर्मक होगी। चिड़िया उड़ रही है, ये भी अकर्मक होगी। चलिए यह हमारा कंप्लीट हुआ। इसके बाद में कार्यपत्रक नंबर छः हमारा आ जाता है। गद्यांश पद्यांश को पढ़कर समझ के साथ प्रश्नों के उत्तर दे पाना, यह हमारी है दक्षता। अब देखिए, आंधी आई जोर शोर से, डाले टूटी हैं झकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे दुख की बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, पर वो चीची करती है, घर में तो वो नहीं रहेगी। घर में पेड़ कहाँ से लाएं, कैसे यह घोंसला बनाएं, कैसे फूटे अंडे जोड़े, किसने ये सब बातें कहेगी। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से कविता दी है। इस कविता का एक उचित शीर्षक लिखिए। तो देखिए उचित शीर्षक हम दे रहे हैं बच्चों यहाँ पर चिड़िया की पीड़ा। देखिए अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों कर लीजिएगा। अब देख लेते हैं दूसरा प्रश्न, आंधी आने के बाद क्या हुआ। उत्तर में लिखेंगे आंधी आने से जो चिड़िया का घोंसला है वह उड़ गया और जो अंडे हैं वह क्या फूट गए। चिड़िया के लिए अलमारी क्यों खोली गई होगी। उत्तर में लिखेंगे बच्चों चिड़िया के लिए अलमारी इसलिए खोली गई होगी ताकि वह नया घोंसला उसमें बना सके। जब आंधी आती है तो आप क्या क्या करते हैं। उत्तर लिखेंगे जब आंधी आई तो हम अपना सामान घर के अंदर रख देते हैं, स्वयं भी अंदर बैठ जाते हैं। चिड़िया अपना घोंसला कहाँ बनाती है। उत्तर लिखेंगे चिड़िया अपना घोंसला पेड़ पर ऊंची रोशनदान में बनाती है। तो चलिए बच्चों कार्यपत्रक नंबर छः तक आपको कंप्लीट करवा दिया है हमने। और अगर आपको और कार्यपत्रक के आंसर देखने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के देख सकते हो।